Hello friends, welcome to Uday Career Academy. मैं अभिप्रिया आप सबको हिस्ट्री के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस करवाऊंगी, जो कि हर एक परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे कि NTPC, Delhi police, UP Lekhpal, jail warder, Bihar SI, fireman, यहाँ तक कि स्टेट लेवल के हर एक एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये हमारा आज पहला सेट होगा और आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। धीरे धीरे आपको और भी सेट्स हम अवेलेबल करवाते जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। हमारा पहला प्रश्न है आज का कि भारत में क्रिप्स मिशन का आगमन कब हुआ था? आप लोग इसके ऑप्शंस पढ़ लीजिए। ठीक है, तो इसका आंसर है आपका 1942। 1942 में क्रिप्स मिशन का आगमन हुआ था। बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन है कि ब्रिटिश संसद ने कौन सा अधिनियम पारित किया जिससे ब्रिटिश इंडिया का दो नई नई स्वतंत्र सत्ताओं भारत और पाकिस्तान के रूप में विभाजन हो गया? ऑप्शंस देख लीजिए आप लोग। ठीक है, तो और इसका आंसर होगा पहला ऑप्शन, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। ठीक है, और बढ़ते हैं हम अपने तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरा प्रश्न है कि 1857 में इनमें से कहाँ विद्रोही की बंदूक से पहली गोली चलाई गई? ऑप्शंस देख लीजिए। ठीक है, तो और इसका आंसर होता है आपका पहला ऑप्शन बैरकपुर। बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन है कि लाला लाजपत राय को इनमें से किसके विरुद्ध प्रदर्शन के समय घातक चोट पहुंची थी? आप ऑप्शंस देख लीजिए। ठीक है, तो इसका आंसर होगा आपका पहला ऑप्शन साइमन कमीशन। बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न है कि अजंता की गुफाएं किस काल में बनाई गई थी? और ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अक्सर किसी ना किसी एग्जाम में किसी ना किसी तरीके से पूछ ही लिया जाता है। आप लोग ऑप्शंस पढ़ लीजिए। ठीक है, और इसका आंसर होता है हमारा पहला ऑप्शन गुप्त काल में। ठीक है, बढ़ते हैं हम छठे क्वेश्चन की तरफ। छठा क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से किसने भारत में स्थानीय स्व सरकार चालू की? आप लोग ऑप्शंस देख लीजिए।
तो इस वाले प्रश्न का उत्तर होगा लॉर्ड माउंटबेटन ने। लॉर्ड माउंटबेटन ने भारत में स्थानीय स्व सरकार चालू की। ठीक है, बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की तरफ। सातवां प्रश्न है हमारा कि इनमें से किसे ज्ञान से प्रकाशित कहा जाता है? और ये प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा बार पूछा जाता है, यहाँ तक कि स्टेट लेवल के एग्जामों में तो ये अक्सर पूछ लिया जाता है। ठीक है, तो हमारा सातवां प्रश्न का उत्तर होता है बुद्ध को। बुद्ध को ज्ञान से प्रकाशित कहा जाता है। बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की तरफ। आठवां प्रश्न है कि जजिया को किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया था, जिसको कि अकबर ने समाप्त किया था। ठीक है, आप इसके ऑप्शंस पढ़ लीजिए। ठीक है, तो इसका उत्तर होता है आपका औरंगजेब। औरंगजेब के शासनकाल में जजिया कर को पुनः लगाया गया था। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे नवे प्रश्न की ओर। और नवा प्रश्न है कि एलोरा की गुफाएं इनमें से किसकी हैं? ऑप्शंस पढ़ लिए होंगे आप लोगों ने और इसका उत्तर है आपका ये सभी, यानी कि एलोरा की जो गुफाएं हैं वो हिंदू की गुफाएं भी हैं, बौद्ध की गुफाएं भी हैं और जैन की गुफाएं भी हैं। ठीक है, हमारे दसवें प्रश्न की तरफ। दसवां प्रश्न है कि इनमें से हड़प्पा के किस स्थल में डाक रहा था? ऑप्शंस देख लीजिए। ठीक है, और इस प्रश्न का उत्तर होता है आपका लोथल। लोथल में, माफ़ करिएगा थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन थोड़ा गड़बड़ हो गया है। प्रश्न दस को मैं दोबारा से पढ़ देती हूँ। इनमें से हड़प्पा के किस स्थान स्थल में डॉक रहा था? डॉक समझते होंगे। ठीक है, आप इसके ऑप्शंस पढ़ लीजिए। ठीक है, तो इसका आंसर होता है आपका लोथल, यानी कि ऑप्शन सी। आप लोग जानते ही होंगे कि लोथल को जो है मिनी हड़प्पा के नाम से भी जाना जाता है। और जो एएसआई है हमारा, एएसआई के अकॉर्डिंग जो है कि ये जो डॉक होता है आपका, डॉक जो है आपको लोथल को हमारे जो सिंध में जो हड़प्पा के शहर थे और जो सौराष्ट्र के बीच में जो बहती साबरमती की जो आपकी धारा थी, प्राचीन धारा, उससे ये इस शहर को जोड़ता था डॉक के द्वारा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हमारे प्रश्न ग्यारह की तरफ। प्रश्न ग्यारह है कि इनमें से किसे भारतीय मैकियावेली कहा जाता है? आप लोग ऑप्शंस पढ़ लीजिए, मैं स्क्रीन को थोड़ा सा नीचे की तरफ स्लाइड कर देती हूँ।
ठीक है, तो और इसका आंसर होता है आपका कौटिल्य उर्फ चाणक्य को। ठीक है, तो बारहवें प्रश्न की तरफ। बारहवां प्रश्न है हमारा कि भारत आने के समुद्री मार्ग की खोज इनमें से किसने की थी? और हमारा आंसर होता है option number B, Vasco da Gama ने। ये तो सबको पता ही होगा। खैर बढ़ते हैं हमारे उत्तर प्रश्न तेरह की तरफ। वेदों की ओर लौट आए आह्वान किसने किया था? ठीक है, तो इसका आंसर होता है आपका दयानंद सरस्वती जी ने। ठीक है, प्रश्न चौदह की तरफ। प्रश्न चौदह है हमारा, अकबर नाम पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? ठीक है, और इसका आंसर होता है हमारा अबुल फजल। ठीक है, बढ़ते हैं प्रश्न पंद्रह की तरफ। प्रश्न पंद्रह है हमारा कि 1659 ईस्वी में शिवाजी ने किस किले में अफजल खान को मौत के घाट उतार दिया था? ऑप्शंस पढ़ लीजिए। और इस क्वेश्चन का आंसर होता है आपका प्रतापगढ़ के किले में। ठीक है, बढ़ते हैं प्रश्न सोलह की तरफ कि किसके शासन काल के दौरान पिट अधिनियम 1784 ईस्वी को प्रस्तावित किया गया था? इसके ऑप्शंस थोड़े से ऊपर नीचे हैं, मैं पढ़ देती हूँ। पहला ऑप्शन है लॉर्ड कॉर्नवालिस, दूसरा है लॉर्ड वेलेजली, तीसरा है लॉर्ड मिंटो, चौथा है वॉरेन हेस्टिंग्स। प्रश्न को एक बार फिर से दोबारा दिखा देती हूँ कि किसके शासनकाल के दौरान पिट अधिनियम 1784 जिसमें आया था प्रस्तावित किया गया था। और इस प्रश्न का उत्तर होता है आपका लॉर्ड मिंटो। लॉर्ड मिंटो के शासनकाल के दौरान हमारा पिट अधिनियम प्रस्तावित हुआ था। ठीक है, बढ़ते हैं प्रश्न सत्रह की तरफ। प्रश्न सत्रह है आपका कि राजा शिवाजी के प्रशासन में राजकीय पत्राचार का उत्तरदायित्व किसके पास था? ऑप्शंस आप लोग पढ़ दीजिए, मैं जूम कर लेती हूँ। ठीक है, इसका उत्तर होता है आपका सुरनवीस। ठीक, बढ़ते हैं प्रश्न अठारह की तरफ। भगवान विट्ठल के प्रति भक्ति भाव दर्शाने के लिए अभंग की रचना करने वाले संत तुकाराम निम्नलिखित में से किस स्थान के रहने वाले थे?
इसका उत्तर होता है आपका पहला वाला, पुणे के निकट देहू में। ठीक है, प्रश्न 19 की तरफ कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? और ये प्रश्न भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही बार पूछा गया हुआ है। ऑप्शंस आपने पढ़ लिए होंगे और इसका उत्तर है आपका 1885 में। 1885 में आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। बढ़ते हैं हमारे बीसवें और आखिरी प्रश्न की तरफ। आखिरी प्रश्न है हमारा कि मूक नायक पत्रिका की शुरुआत किसने की? इसका आंसर होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर। और इसी के साथ हमारा आज का पहला सेट ख़त्म होता है और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और धीरे धीरे हम और भी सेट्स अवेलेबल कराते जाएंगे। और इन क्वेश्चंस को बहुत ही ध्यान से करिएगा क्योंकि ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही बार पूछे जाते हो जाते हैं। ठीक है, thank you.